Good morning students, we'll be starting new chapter today, differential equations. ठीक है, Differential Equations. अब सबसे पहली बात तो आपको समझना पड़ेगा कि इसका मतलब क्या होता है Differential Equation का, है ना, कि क्या होती है Differential Equation. फिर हमें ये समझना पड़ेगा कि उनको हम सॉल्व कैसे करते हैं, और फिर हमको ये भी समझना पड़ेगा कि उनको सॉल्व करके हमारा फ़ायदा क्या होता है, है ना। तो तीनों चीज़ें हमको एक एक करके समझनी पड़ेगी। Is that okay? चलिए, तो सबसे पहले हम लोग है ना Differential Equation से पहले हम समझते हैं कि इक्वेशन क्या होता है। यार देखो, मैंने आपको क्लास इलेवेंथ, ट्वेल्थ और इवन क्लास टेंथ में भी अगर आपने मेरे से पढ़ा होगा तो मैंने आपको क्लास टेंथ में भी बताया कि इक्वेशन मतलब होता क्या है। इक्वेशन मतलब सिंपली आपको मैं एकदम आसान भाषा में बोलूँ तो इक्वेशन का मतलब ये होता है कि एल एच एस और आर एच एस में कुछ है और आपने उनको इक्वेट कर दिया है तो वो इक्वेशन है, है ना। मतलब बात समझ में आ रही है, आ गया होगी आप लोगों को। तो इक्वेशन का मतलब बेसिकली क्या होता है, something equated to a number और अ पर्टिकुलर थिंग। एक्सप्रेशन कुछ और होता था, है ना, पॉलिनोमियल एक्सप्रेशन वो सब हमने पढ़ा है। तो इक्वेशन का मतलब ये होता है, जैसे कि अगर मैं आपके सामने लिख दूँ x square plus three x plus two equals to zero. अब ये इक्वल्स टू क्या लिखा है मैंने, इंटीजर लिखा हुआ है, तो ये एक इक्वेशन ही है, है ना। अब मैं अगर ये लिख दूँ कि sine theta plus cos theta is equal to root two, तो ये भी क्या है, एक इक्वेशन ही है, है ना। ये ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन है, ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। ऐसे बहुत सारी इक्वेशन आएगी ना। हम लोग कोई और इक्वेशन अगर लिखें, let us से mod x plus mod y is equal to five, ये भी एक इक्वेशन है, है ना, ये भी एक इक्वेशन है, ये भी एक इक्वेशन है। तो दे आर ऑल इक्वेशंस, ठीक है, दे आर ऑल इक्वेशंस। लेकिन अगर मैं अब Differential Equation की बात करूं, है ना, Differential Equation लिखते जाइएगा आप लोग, है ना। Differential Equation की बात करूं तो एक ऐसी इक्वेशन जिसमें डिफरेंशियल इन्वॉल्व होता है। अभी डिफरेंशियल का मतलब क्या होता है आप सबको पता है। बहुत आसान भाषा में बात करें तो डिफरेंशियल का मतलब होता है d y by d x, खत्म, या फिर d two y by d x square, या फिर d three y by d x cube. बात समझ में आई आपको मैं क्या कह रहा हूँ? डिफरेंशियल का मतलब क्या होता है? डिफरेंशियल का मतलब होता है कि डेरिवेटिव। अब वो डेरिवेटिव कोई भी ऑर्डर का हो सकता है, हो सकता है सिंपल वो d y by d x हो फर्स्ट ऑर्डर का, या वो d two y by d x square हो, दैट इज सेकेंड ऑर्डर, या फिर थर्ड ऑर्डर हो, या फोर्थ ऑर्डर, या कोई भी एनथ ऑर्डर हो, ठीक है, कोई भी ऑर्डर एनथ का हो, इसको हम लोग डिफरेंशियल कहते हैं, ठीक है। तो Differential Equation की ना सबसे आसान जो डेफिनेशन है, आसान डेफिनेशन से मेरा मतलब ये है कि मुश्किल डेफिनेशन भी होगी ज़रूर जो हमको समझ में नहीं आएगी, थोड़ा सा टाइम टेकिंग रहेगा हमारे लिए। तो आसान डेफिनेशन जो है वो ये है कि इक्वेशन जिसमें डिफरेंशियल इन्वॉल्व हो, है ना, तो लिखिए इक्वेशंस इन्वॉल्विंग डिफरेंशियल डिफरेंशियल्स, है ना। और इसमें आप चाहे तो ब्रैकेट में लिख सकते हो ऑफ एनी ऑर्डर, ठीक है। अच्छा, एक और बात मैं बता देना चाहता हूँ कि ये पूरा लेक्चर जो रहेगा ना, this will be covering all the basics of differential equations. एक एक बेसिक्स को ये कवर करेगा। एंड ये जो चैप्टर, ये जो फर्स्ट लेक्चर रहेगा, ये सबसे इंपॉर्टेंट लेक्चर रहेगा एंड वेरी यूनिक, ठीक है। आपको मज़ा आएगा पढ़ के, आपको हर चीज़ एक एक क्रिस्टल क्लियर समझ में आने वाली है, है ना। तो इसको बहुत ध्यान से अच्छे से देखिएगा। आगे बढ़ते हैं। अभी मैं बिलीव कर रहा हूँ कि most of you are watching the recording, क्योंकि आपके स्कूल में आज एग्जाम्स है। तो जो भी लोग रिकॉर्डिंग भी देख रहे हैं, एक सिटिंग में इसको कंप्लीट करना है, कल के लेक्चर से पहले कंप्लीट करना है, ठीक है। ठीक है, that is your task. और आपने अगर एक एक चीज़ अच्छे से सुन ली तो आपको सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर समझ में आएगी, क्रिस्टल क्लियर, है ना, ठीक है। तो ऐसी इक्वेशन जिसमें डिफरेंशियल्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि मैं आपके सामने लिख देता हूँ। एक तो मैंने ऊपर क्या लिखा था, देखो x square plus three x. अच्छा, मैं आपको जैसे कि ऊपर मैंने एग्जांपल दिया, मैं आपको अगर ऐसा भी एग्जांपल दे देता हूँ कि x square plus three x y plus y square is equal to four, ये क्या है? क्या ये भी एक इक्वेशन है? हाँ, ये this is also an equation, है ना। मतलब y भी हो सकता है इक्वेशन में, मैं कहने का मतलब ये मेरा कि y भी हो सकता है, लेकिन अब x और y होना या फिर थीटा वीटा होना, ठीक है। यहाँ पे थीटा की जगह चलो x लिख देते हैं, y लिख देते हैं, ताकि थोड़ा अपने को ऐसा दिखे कि अपन x और y में ही डील कर रहे हैं। These are all equations. लेकिन अब है ना, DIFFERENTIAL EQUATION में क्या होता है, DIFFERENTIAL EQUATION में x है ना, मैं ऐसा कुछ लिख देता हूँ, three x plus let us say d y by d x, this is equal to one. ये क्या है? क्या ये इक्वेशन है? सबसे पहला सवाल। हाँ बिल्कुल इक्वेशन है, क्योंकि आपने एल एच एस में कुछ लिखा, आर एच एस में कुछ लिखा और उनको इक्वेट करा है। Both sides there are something which is, मतलब कम से कम एक तरफ इंटीजर होना चाहिए इक्वेशन में, तो वो अपने को नजर आ रहा है। तो this is an equation बिल्कुल, लेकिन ये इक्वेशन तो है ही, लेकिन ये DIFFERENTIAL EQUATION है। क्यों DIFFERENTIAL EQUATION है? ये इसीलिए DIFFERENTIAL EQUATION है क्योंकि इसमें d y by d x involve है, है ना, इसमें d y by d x involve है। सेकेंड, अगर हम ऐसा कुछ लिख देते हैं y plus d y by d x, This is equal to let's say zero, कोई भी इंटीजर लिख दिया हमने, तो ये भी एक Differential Equation है। क्यों? कोई भी इक्वेशन जिसमें डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है वो Differential Equation. अब आपके दिमाग में सबसे बड़ा सवाल यह आएगा कि सर ये Differential Equation का मतलब क्या है, what does it mean, है ना, इसका हमारे लिए क्या एप्लीकेशन है या इसका मतलब क्या है, इसको, इसका हम क्या करें, देखेंगे यार वो सब चीज़ें बाद में, है ना, वो उसी के ऊपर तो पूरा चैप्टर है। The whole chapter is based on that idea कि इसका मतलब क्या है, है ना, इसको सॉल्व करके क्या मिलेगा, जो मिलेगा उससे फ़ायदा होगा या नहीं होगा, है ना, तो वो सारी चीज़ें अपन देखेंगे। अगर मैं यहाँ पे कुछ ऐसा लिख दूँ d two y by d x square, कुछ भी उटपटांग जो मेरे मन में आ रहा है मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, plus x plus y is equal to zero, क्या ये Differential Equation है? Yes. So these are all Differential Equations, ठीक है, ये सारी की सारी Differential Equations है। और कुछ लिख के देता हूँ मैं, अब थोड़ा सा मैं ना आपके सामने और ज़्यादा रैंडमनेस, अ, दिखाता हूँ। I will write it in such a manner that आपको थोड़ी सी बड़ी Differential Equation दिखाई दे। तो d two y by d x square plus y d y by d x minus sine x minus three y plus five equal to zero. अगर मैंने कुछ ऐसा लिखा, क्या ये Differential Equation है? आपको ज़्यादा नहीं सोचना है। आपको क्या सोचना है सबसे पहले, क्या ये इक्वेशन है? हाँ ये इक्वेशन है। अगर ये इक्वेशन है तो इसमें क्या डिफरेंशियल कोएफिशिएंट्स इन्वॉल्व है? हाँ बिल्कुल इन्वॉल्व है। तो अगर है तो this is a Differential Equation. So these are all the examples of Differential Equations. इतना अपने को समझ में आया कि Differential Equation कैसी दिखती है, होता क्या है, है ना। अब हम इनकी प्रॉपर डेफिनेशन लिखते हैं, ठीक है। प्रॉपर डिफरेंशियल, प्रॉपर डेफिनेशन लिखते हैं, लिखिए डेफिनेशन। तो जो लोग बाई चांस रिकॉर्डिंग देख रहे हैं, आप लोग साथ साथ लिखिए, है ना। ऐसा सोचिए कि लाइव लेक्चर चल रहा है, because मैं भी आपके साथ ही लिखता हूँ ना। मैंने इसलिए बोला आपको कभी भी मैं पीपीटी से नहीं पढ़ाता हूँ, आपको पॉज करने की ज़रूरत नहीं, मेरे साथ लिखिए, मेरी स्पीड से चलिए, ठीक है। Okay, equation which involves independent variable, independent, क्या स्पेलिंग लिख रहा हूँ भाई मैं, इंडिपेंडेंट वेरिएबल, डिपेंडेंट वेरिएबल। देखो यार इंग्लिश में जो डेफिनेशन लिखेंगे अपन वो थोड़ा सा देर से समझ में आएगा, बट आएगा ज़रूर। Dependent, dependent variable variables and derivatives, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, एंड डेरिवेटिव्स। डेरिवेटिव्स का मतलब क्या होता है? डेरिवेटिव्स का मतलब होता है डिफरेंशियल कोएफिशिएंट। सिंपल भाषा में, देसी भाषा में d y by d x, d two y by d x square, blah blah blah, समझ गए ना? हाँ, derivative that is differential coefficient, ठीक है, differential coefficient of dependent, dependent variable, dependent variable is called differential equation. आप पहले परिभाषा लिख लीजिए, फिर मैं आपको आसान शब्दों में समझा दूंगा, ठीक है। इसका मतलब ये हो गया, सबसे पहली बात तो आ, आप लोग आगे देख रहे हैं पक्का? हम्म, देखते जाइए। ये क्या y is equal to f of x अपन बहुत बचपन से पढ़ते जा रहे हैं। इनफैक्ट अपना पूरा आईआईटी का सिलेबस इसी पे डिपेंडेंट रहा है। मेजरली अपना जो भी कैलकुलस का पोर्शन है, it dependent on a function जो कि y is equal to f of x से रिप्रेजेंट होता है। इसका मतलब क्या हो जाता है कि y एक फंक्शन है x का। क्या कहा मैंने? Y एक फंक्शन है x का। अगर y एक फंक्शन है x का तो y is depending on x, y x पर निर्भर कर रहा है, सही बात है क्या? हाँ, लेकिन हमने कभी ये सोचा है कि x किस पर डिपेंड कर रहा है? क्या आपने कभी ये सोचा है y तो x पर निर्भर कर रहा है, लेकिन x किस पर डिपेंड कर रहा है? क्या आपने कभी सोचा है? नहीं, x किसी पर भी डिपेंड नहीं करता है, ठीक है। Y ज़रूर x पे डिपेंड करता है, लेकिन x किसी पे डिपेंड नहीं करता है। इसीलिए हम लोग क्या करते हैं कि y को डिपेंडेंट वेरिएबल कहते हैं। पूरी मैथमेटिक्स में, पूरी आईआईटी की मैथमेटिक्स में आपको यही लॉजिक से चलना है कि हमारी मैथमेटिक्स में y depend करता है और x independent होता है, इंडिपेंडेंट होता है, ठीक है, जनरली। अब अगर कल को आपको x is equal to f of y करके दे दिया तो इतना कॉमन सेंस आप में होना चाहिए कि जिसका फंक्शन होता है, मतलब फंक्शन ऑफ y है, तो वो वो इंडिपेंडेंट हो जाएगा, वो किसी पे डिपेंड नहीं कर रहा है, मतलब यहाँ पे x y पे डिपेंड कर रहा है। तो उल्टा अगर दे दिया तो आप में इतनी समझदारी तो है ही, लेकिन जनरली आपको उल्टा नहीं दिया जाएगा, आपको सीधा ही दिया जाएगा। तो हमारी पूरी ग्यारहवीं बारहवीं की गणित में डिपेंड, हाँ, पूरी ग्यारहवीं और बारहवीं की गणित में हमको यही सिनारियो फेस करना रहेगा कि y निर्भर करेगा x पर, x किसी पर भी निर्भर नहीं करेगा, ठीक है। और एक से ज़्यादा वेरिएबल तो हमारे सिलेबस में रहेंगे ही नहीं। आप यूनिवर्सिटी जाओगे, मैथमेटिक्स टू पढ़ोगे जब सेमेस्टर टू में, तब आपको पढ़ाया जाएगा कि एक से ज़्यादा वेरिएबल भी होते इस दुनिया में, एक्स वाई जेड होगा आपके पास, तीन वेरिएबल होंगे, चार वेरिएबल होंगे, वो सारी चीज़ें आप पढ़ोगे, बट अभी नहीं, ठीक है।
तो अब आप डेफिनेशन को फिर से देखेंगे, है ना। An equation which involves independent variable, जल्दी से बताओ, इंडिपेंडेंट मतलब जो किसी पे डिपेंड ना करे, मतलब एक्स, एक्स की बात हो रही है यहाँ पे। डिपेंडेंट वेरिएबल मतलब y, and derivatives of dependent variable, ठीक है, dependent variable is called differential equation, मतलब y का डेरिवेटिव, ठीक है, इतना लिख लीजिए आप। तो कोई भी इक्वेशन, अपन ने क्या सीखा, कोई भी इक्वेशन जिसमें dy by D x है या उसका कोई भी ऑर्डर का डेरिवेटिव है तो वो Differential Equation है, पीरियड खत्म, बात ही खत्म हो गई, है ना। आगे बढ़ते हैं। अब देखिए टाइप्स ऑफ Differential Equation मैं आपको सिखाता हूँ, लिखते जाइए मेरे साथ। Types of Differential Equation, types of Differential Equation में क्या आएगा, दो टाइप की Differential Equation मेजरली हमें पढ़नी है, ठीक है, एक ही पढ़ना है वैसे तो, एक तो आपको मैं बस इंट्रोडक्शन के लिए, फॉर्मेलिटी के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। तो एक ही Differential Equation पढ़नी है अपने को, जो कि है ordinary Differential Equation, ordinary Differential Equation. और दूसरा टाइप जो होता है that is partial Differential Equation. ये आप पढ़ोगे यूनिवर्सिटी मैथमेटिक्स में, मैथमेटिक्स टू एम टू कहते हैं जिसको अपन, आप ये एम टू में पढ़ोगे, ठीक है। One of the most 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 interesting topics, partial Differential Equation, ठीक है। तो this is not in syllabus, अच्छी बात है ना, तो खुशखबरी है। तो सर बता ही क्यों रहे हो? अरे भाई नाम तो बताना पड़ेगा ना कि हमारे पास है क्या, ठीक है। ये सब अपने पास अवेलेबल है, पढ़ना अपने को बस ऑर्डिनरी है। ऐसे तो पार्शियल भी बहुत ईजी होती है, लेकिन अभी आप नहीं पढ़ोगे। हाँ जी, तो ऑर्डिनरी Differential Equation की परिभाषा फटाफट अंग्रेजी में लिखवा देता हूँ मैं आपको, ठीक है। मैं Differential Equation को आज के बाद डीई लिखने वाला हूँ, ठीक है। तो हेंसफोर्थ अपने को जब भी डीई दिखता है तो आप समझ जाना कि Differential Equation की बात हो रही है, ठीक है। अच्छा, Differential Equation is said to be ordinary, is said to be ordinary if derivatives of dependent of dependent variable has reference to reference to single independent variable only. आसान भाषा में जो भी dy मतलब जो भी y, पहली बात तो दो ही वेरिएबल होने चाहिए। आसान भाषा में सिर्फ y होना चाहिए और x होना चाहिए, y x पे निर्भर करना चाहिए। End of the day derivative of y सिर्फ x के रिस्पेक्ट में होना चाहिए, ऐसा ना हो कि डेरिवेटिव ऑफ y आपको कोई और वेरिएबल के रिस्पेक्ट में मिले, है ना, होगा ही नहीं ना आपके सिलेबस में, जब दूसरा वेरिएबल है ही नहीं तो मिलेगा कहाँ से। तो ये हमारे सिलेबस में है, पहला वाला जो है वो सिलेबस में है। कहने का मतलब ये है कि y का डेरिवेटिव ना सिर्फ x के रिस्पेक्ट में होना चाहिए, मतलब y पर सिर्फ x का हक है, y पर सिर्फ x का हक है। सर ओके, तो ये अपने सिलेबस में है। हम्म। अगला मैं आपको ये चीज़ आसान भाषा में समझाता हूँ। पार्शियल Differential Equation का मतलब होता है कि आपके पास एक से ज़्यादा वेरिएबल है, आपके पास y है, आपके पास x है, आपके पास कोई और वेरिएबल z भी है। तो अगर दो से, सॉरी एक नहीं, दो से ज़्यादा वेरिएबल है अगर, तो फिर हम उसको सिलेबस में नहीं रखेंगे अपने, वो अपन यूनिवर्सिटी में पढ़ेंगे और उसको जब पढ़ेंगे तो हम उसको पार्शियल Differential Equation की कैटेगरी के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसकी परिभाषा बस अपन लिख लेते हैं कि if derivatives of dependent variable, if derivatives of dependent variable has reference to, has reference to two or more than two independent variable, two or more than two independent variables, मतलब derivatives of dependent variable, मतलब y का डेरिवेटिव एक से ज़्यादा के रिस्पेक्ट में अगर हो, dy by dx, dy by dz, ऐसा कुछ हो रहा है अगर, तो फिर आप बोल देंगे कि वो ऑर्डिनरी नहीं है, वो पार्शियल है, ठीक है। इसको ऐसे लिखा जाता है, अ, del f by del x plus del f y del y by del y plus del f by del z. अब ये डेल का मतलब आपको अच्छे से पता होगा क्योंकि आपने फिजिक्स में ज़रूर पढ़ा है। डेल का मतलब होता है पार्शियल डिफरेंशिएशन, मतलब आप क्या करते हो, एक बार फंक्शन का डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में करते हो, एक बार वाई के रिस्पेक्ट में करते हो और एक बार जेड के रिस्पेक्ट में करते हो। जब आप एक्स के रिस्पेक्ट में करते हो तो बाकी सबको आप कांस्टेंट मानते हो, तो ये पार्शियल डिफरेंशिएशन है। तो मैंने आपके सामने एक एग्जांपल ये पेश किया है, this is the example, okay. But अच्छी बात है अपने सिलेबस में नहीं है तो अपन इसमें ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। This is it, इतना ही अपन इसके बारे में आज जानेंगे, उससे ज़्यादा नहीं जानेंगे। हाँ लिख लीजिए एक बार, हाँ भाई लिख लो, नहीं कर रहा हूँ स्क्रॉल, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ रहा है, ठीक है। तो ये तो हो गया आपका चैप्टर का इंट्रोडक्शन। अब अपन चैप्टर के अंदर घुसते हैं, है ना, स्टार्ट करते हैं। तो सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक कि किसी भी Differential Equation का ऑर्डर एंड डिग्री पता करना, order and degree of a Differential Equation, ठीक है। Order and degree of a Differential Equation, इस टॉपिक में आप जितने सितारे लगा दो उतने सितारे कम है, इट्स इतना इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 2021 मतलब इसी साल जो लास्ट ईयर जो पेपर हुआ था, डायरेक्ट क्वेश्चन थे कि ऑर्डर बताइए, डिग्री बताइए, डायरेक्ट क्वेश्चन, डायरेक्ट। मैंने पेपर उठा के देखा भी था, मैं खुद चौंक गया था कि भाई आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, थोड़ी सी मेहनत करा के आपको डिग्री और ऑर्डर बताने को बोल रहा है। और अगर आपने आने वाले 20-25 मिनट्स अच्छे से सुन लिया तो आपको लाइफ में कभी भी ऑर्डर और डिग्री बताने की प्रॉब्लम नहीं आएगी, लाइफ में इतने अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो जो मैं बता रहा हूँ उसको इतना अच्छे से समझना, और आपको मैं गारंटी दे रहा हूँ आपको किताब विताब में नहीं मिलेगा ये वाला जो तरीका है अपन जो देखेंगे, it's very simplified manner. But पहले अपन ऑब्वियसली थोड़ा अंग्रेजी लिखेंगे, उसमें टाइम वेस्ट होगा ना, तो उसके लिए पेशेंस रखिए। सबसे पहले हम ऑर्डर की बात करते हैं। हाँ ऑफकोर्स मैं आपको हिंदी में सिखाऊंगा पहले, फिर अंग्रेजी में सिखाऊंगा, है ना। ऑर्डर की बात करते हैं। देखिए पहली बात तो Differential Equation बहुत, बहुत तरह की होती है। सबसे पहले आपको समझना है कि वो Differential Equation है भी या नहीं है, है ना। तो जैसे कि मैं आपके सामने कोई एक, एक ऐसी इक्वेशन लिख देता हूँ, है ना, डी वाई, रुको मैं इसको ब्लू कलर की इंक से लिखता हूँ और फिर मैं आपको यहाँ पर अंग्रेजी में डेफिनेशन लिखवाऊंगा, ठीक है। हम्म, तो सॉरी, अगर मैं आपके सामने पहला एग्जाम्पल लिखता हूँ, डायरेक्टली एग्जाम्पल से ही बात कर रहे हैं अपन, है ना। हाँ जी, देखिए इधर d two y by d x square, है ना, इसकी पावर में लेटर से मैंने लिखा five plus d y by d x, चलो पावर में फाइव अपन अभी मत लिखो, plus d y by d x plus कुछ भी लिख दिया मैंने sine x is equal to zero. ठीक है, इस DIFFERENTIAL EQUATION का क्या मतलब है, ये क्या होती है, आपको कुछ नहीं सोचना है। वो अपन सोचेंगे आने वाले टाइम में, हम ये भी सोचेंगे कि ये क्या होती है, इसका क्या मीनिंग है, बट फिलहाल आपके सामने ये तो है कि ये इक्वेशन है, यस। क्या ये DIFFERENTIAL EQUATION है? यस। अच्छा, इस DIFFERENTIAL EQUATION में क्या आप मेरे को बता सकते हो कि सबसे हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डेरिवेटिव क्या हुआ है? देखो ये d y by d x का मतलब क्या होता है, फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव, अपन ने पढ़ा था ना एमओडी चैप्टर में, वाई डैश। हाँ, और ये क्या लिखा है, d two y by d x square, मतलब सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव। अच्छा, तो सबसे हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डेरिवेटिव क्या हुआ है? हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डेरिवेटिव हुआ है टू। बात ही खत्म हो गई। जितना हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डेरिवेटिव होता है वही उस इक्वेशन का ऑर्डर कहलाता है। एंड ऑफ द स्टोरी। इसके अलावा आपको कोई भी डेफिनेशन ना कहीं से पढ़नी है ना कहीं से सुननी है। ऑर्डर का मतलब जो भी हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव होता है उस इक्वेशन में, वही उस DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर कहलाता है। इतनी आसान डेफिनेशन है। मैंने बच्चों को देखा है इस आसान सी डेफिनेशन को एकदम कॉम्प्लिकेट कर देते हैं। बिल्कुल नहीं कीजिए, आपको मैंने जो बताया उतना ही स्ट्रिक्टली आप पढ़िए। अगर मैं आपको और एग्जांपल देता हूँ, मैं अंग्रेजी में डेफिनेशन लिखवा दूँगा, आप उसकी फिक्र ना करें। D two y by d x square की पावर में थ्री और d y by d x की पावर में five plus y plus log x is equal to zero. मेरे को कोई मतलब नहीं, आई डोंट केयर कि ये DIFFERENTIAL EQUATION क्या है, बस मेरे को इतना पता है कि ये DIFFERENTIAL EQUATION है, ठीक है, बस इतना ही काफ़ी है मेरे लिए, है ना। अच्छा, इस DIFFERENTIAL EQUATION का ऑर्डर क्या हो जाएगा, कोई मुझे अनम्यूट करके बताएगा क्या? Order, what will be the order of this DIFFERENTIAL EQUATION?
Two.
Two होगा, है ना। तो ऑर्डर आपको देखना है टू। बच्चे यहाँ पे गड़बड़ क्या करते हैं वो सब आप छोड़ो, मैं बच्चों की गड़बड़ आपको बाद में बताऊँगा ताकि आपके दिमाग में कुछ और फालतू तरीका ना आए। आपको देखना है कि कितने डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है, एक और दो, और उन डिफरेंशियल कोएफिशिएंट का कौन सा ऑर्डर है। बेटा ये d two y by d x square का मतलब क्या है कि वाई को दो बार डिफरेंशिएट किया गया होगा, है ना, वही उसका ऑर्डर होता है। Getting my point? Nice, very nice. ठीक है, आगे बढ़ते हैं, एक दो और एग्जाम्पल्स लिखते हैं हम लोग। हाँ, एक और एग्जाम्पल लिखिए। ओ my god, d three y by d x cube ठीक है, का स्क्वायर लिख देता हूँ। हाँ, ये पावर our से आपको बिल्कुल नहीं कुछ भी सोचना है अभी कि ये पावर का क्या मतलब है, आपको सिर्फ ऑर्डर देखना है तो कितना ऑर्डर का डेरिवेटिव, बाकी सब भाड़ में गया, ठीक है। Plus d two y by d x square into sine x. अब यार ये सब Differential Equation होती, मैं कैसे भी लिख दूं, इंटू साइन एक्स कर दिया या प्लस साइन एक्स कर दिया, आपको वो सब सोच के टेंशन नहीं लेना है। Plus d y by d x plus y is equal to zero, ये Differential Equation वैलिड है। इसका ऑर्डर जो हो जाएगा वो आप लोग अच्छे से जानते हैं कि थ्री होगा। क्यों? क्योंकि हाईएस्ट ऑर्डर ऑफ डेरिवेटिव जो होता है वही ऑर्डर बन जाता है, खत्म। आपको कुछ भी उटपटांग डेफिनेशन कहीं से भी नहीं पढ़ना है, है ना। बहुत बुरा फंसते बच्चे इसमें, मैंने देखा है। लिख लिया क्या इतना आप लोगों ने? लिखा ही होगा ऑफकोर्स, और लिख रहे होंगे। अब मैं इसकी परिभाषा लिखवा देता हूँ आपको, ठीक है। परिभाषा लिखिए, और जब भी हम इसकी परिभाषा लिखेंगे और नया टॉपिक चालू करेंगे उसके पहले आपको दो तीन लाइन और छोड़ देना है, या चलो मत छोड़ो दो तीन, दो तीन लाइन, आप इतना ही लिखो। परिभाषा जो हो जाएगी वो ये हो जाएगी। हाँ लिख लो पहले, लिख लो भाई, लिख लो, ये लो, ठीक है। मैं यहाँ लिख रहा हूँ order of a differential equation is, is the order of highest order derivative in it, in it, खत्म। सबसे आसान परिभाषा लिखवाई है मैंने आपके सामने, है ना। कुछ भी किताबी लैंग्वेज नहीं है यहाँ पे, बिल्कुल बुकिश लैंग्वेज नहीं है, ये सिंपल लैंग्वेज है, आपको ऐसे ही समझ में आएगा, बिलीव मी, है ना। ये चारों एग्जाम्पल आपने लिखे होंगे। Order of a differential equation is the order of highest order derivative involve in it. Highest order derivative जो भी इन्वॉल्व होगा उसी को अपन कहते हैं order of that differential equation. अब बात करते हैं डिग्री की, ठीक है। हाँ, डिग्री की बात करने से पहले आप लोगों को अभी लिखना छोड़ना पड़ेगा। <coughs> सॉरी, चाहे आप रिकॉर्डिंग देख रहे हो, चाहे आप लाइव देख रहे हो, you have to stop writing, क्योंकि मैं अभी आपको जो बताने वाला हूँ वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, सबसे ज़्यादा। आसान है, आसान है, बट इंपॉर्टेंट बहुत है। डिग्री बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि हर Differential Equation वैलिड नहीं होती है। जैसे कि मैंने आपके सामने ये Differential Equation लिखा है, ये है Differential Equation, लेकिन ये भी DIFFERENTIAL EQUATION है, ये भी है और ये वैलिड भी है, लेकिन हमें कैसे पता चला कि ये वैलिड है और हमें कैसे पता चलेगा कि आने वाली DIFFERENTIAL EQUATION इनवैलिड होगी, और वैलिड और इनवैलिड में फ़र्क क्या होता है, है ना। तो वो सारी चीज़ें मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। तो सबसे पहली बात जो मैं DIFFERENTIAL EQUATION की डिग्री बताने से पहले बताता हूँ, ठीक है, वो ये है कि देखिए degree of a DIFFERENTIAL EQUATION से पहले वैलिड DIFFERENTIAL EQUATION, मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ कि आपको किसी भी किताब में वैलिड वैलिड नाम से नहीं मिलेगा, मैं अपने हिसाब से ही पढ़ाता हूँ और आपके भेजे में ऐसे ही बहुत अच्छे से जाएगा, ठीक है। Valid DIFFERENTIAL EQUATION, valid DIFFERENTIAL EQUATION का मतलब ये होता है कि DIFFERENTIAL EQUATION जो होती है वो पॉलिनोमियल्स ऑफ डेरिवेटिव के फॉर्म में रिप्रेजेंट होनी चाहिए, ठीक है। कहने का मतलब आसान भाषा में अपन इसको डाइल्यूट करते हैं। मैं पहले आपको अंग्रेजी में डेफिनेशन लिखवा देता हूँ, ठीक है। सर मुझे लगा 8:30 से क्लास है, सॉरी फॉर बीइंग लेट। बेटे आपकी क्लास रोज़ आठ थर्टी, एट थर्टी से होती है क्या? केमिस्ट्री की क्लास तो होती थी ना पहले मॉर्निंग में, तो 8 बजे से ही होती थी, ठीक है। टाइम पे ज्वाइन करना है, मैंने इसलिए मैसेज डाला था कि ज्वाइन ऑन टाइम, है ना, ठीक है। रिकॉर्डिंग देखना है ध्यान से स्टार्टिंग की। और आप भी सीबीएसई वाले हो ना ध्रुवम, तो आपका एग्जाम नहीं है क्या आज? ठीक है। अच्छा, वैलिड DIFFERENTIAL EQUATION ये होती है कि DIFFERENTIAL EQUATION should be expressed as a polynomial of derivatives, ठीक है, पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव्स। अच्छा, मैं अलग सीबीएसई स्कूल में, हाँ यार तुम तो इवनिंग बैच में थे ना पहले, ठीक है ठीक है। देखिए DIFFERENTIAL EQUATION should be expressed as a polynomial of polynomial of derivatives. 4 फरवरी से एग्जाम है, हम्म। ठीक है, पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव्स। उसके बाद अगली लाइन लिखिए, अगली लाइन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। DIFFERENTIAL EQUATION that is DIFFERENTIAL EQUATION या differential coefficient, sorry differential coefficient, आपको ये समझ में नहीं आएगा, मैं आपको समझा दूँगा, आप बस लिख लो अभी, है ना। Differential coefficient should always have integral powers, integral powers and they should not, they should not be expressed in a radical sign or in fraction or in any other composite form. Composite form के ब्रैकेट में लिखिएगा आप केज्ड, केज्ड, केज्ड समझते हो आप, पिंजरा, केज्ड फॉर्म, ठीक है। अब मैं आपको फिर से बता देना चाहता हूँ कि ये बुकिश लैंग्वेज नहीं है, ये मैं अपनी खुद की लैंग्वेज में हर साल डेफिनेशन लिखवाता हूँ, प्रॉपर डेफिनेशन है, बट इसमें मैं थोड़ा इंप्रोवाइज करके आपको इस तरीके से डेफिनेशन देता हूँ ताकि आपके भेजे में एक बार में घुसे। हालाँकि आपको अभी ये समझ में नहीं आएगा, बट कुछ देर बाद आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। अब मैं आपको है ना काम की बात बताता हूँ। काम की बात यह है कि हिंदी में अपन इसको समझते हैं कि DIFFERENTIAL EQUATION जो होती है वो हमेशा पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव्स के फॉर्म में होनी चाहिए। ये जो पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव फॉर्म है ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे। क्या होता है इसका मतलब, पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव्स का मतलब देखेंगे अपन, I hope आप अभी आप लिख रहे होंगे। तो पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव्स का मतलब ये होता है कि जितने भी डेरिवेटिव्स होंगे d y by d x या d two y by d x square या कोई भी ऑर्डर का डेरिवेटिव, वो उसके पावर जो होनी चाहिए वो इंटीग्रल होनी चाहिए। पहली बात समझ रहे हो आप लोग, ध्यान से देख रहे हो, अभी आप लिखना छोड़ दो। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सच में मिलियन डॉलर कंसेप्ट है। इस चैप्टर को अगर आपको आसान बनाना है तो आपको ये चीज़ें अच्छे समझ में समझनी पड़ेगी। ये पर्टिकुलर कंसेप्ट बहुत कंफ्यूजन देता है बाद में, वरना जो भी डेरिवेटिव्स होते हैं उनकी पावर में इंटीग्रे-, इंटीग्रल नंबर होना चाहिए, उनकी पावर में 2 होना चाहिए या फिर 3 होना चाहिए या फिर 5 होना चाहिए या फिर, समझ रहे हो ना आप मेरी बात को, ऐसा नहीं हो कि इनकी पावर में मस्त एकदम हाफ लिख दिया हो, गलत, ठीक है। क्योंकि पॉलिनोमियल फॉर्मेट में DIFFERENTIAL EQUATION अगर वैलिड होती है तो ही उसको अपन वैलिड DIFFERENTIAL EQUATION कहते हैं, ठीक है, तो ही उसको अपन वैलिड DIFFERENTIAL EQUATION कहते हैं, ठीक है।
अच्छा पॉलिनोमियल में होता क्या था, अपन ने लास्ट ईयर पॉलिनोमियल पढ़ा था, लास्ट टू लास्ट ईयर पढ़ा होगा। तो जब भी हमने पॉलिनोमियल पढ़ा था तो अपन क्या देखते थे कि p of x is equal to कुछ कुछ ऐसा x square plus three x plus two, है ना, समझ रहे हो आप मेरी बात को। तो ये x में पावर क्या है, इंटीजर है। आपने कभी भी कोई ऐसा पॉलिनोमियल देखा है कि x की पावर में मस्त ऐसा ढाई लिखा हुआ है, <laughs> या यहाँ पर x की पावर में 1.3 लिखा हुआ है? नहीं ना। पॉलिनोमियल मतलब इंटीग्रल पावर, ठीक है, होल नंबर्स, ठीक है, जीरो भी चलता है पावर में, बट मैंने इंटीग्रल लिख दिया तो आपका काम हो जाएगा, इंटीग्रल पावर्स होना चाहिए। हाँ, तो मैं आपको बता रहा था कि जितने भी dy by D x होंगे उनमें पावर इंटीग्रल होना चाहिए। दूसरी बात, काम की बात, कि वो अंडर रूट के अंदर कैद नहीं होना चाहिए, है ना, या फिर वो फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। ऐसा ना लिखा हो कि one upon d y by d x square या one by d y by d x, one by d two y by d x square. उसमें क्या होगा कि पावर जो हो जाएगी, पावर जो हो जाएगी वो नेगेटिव हो जाएगी, या इंटीग्रल की जगह है ना होल लिख दो, होल नंबर्स, या एक ब्रैकेट लगा दो होल नंबर, ठीक है। तो पावर आपकी नेगेटिव नहीं होनी चाहिए, माइनस वन, माइनस टू, या फिर फ्रैक्शनल नहीं होनी चाहिए, हाफ, हाफ का मतलब रेडिकल हो गया, अंडर रूट, ठीक है, तो अंडर रूट के अंदर नहीं होना चाहिए। और दूसरी बात, तीसरी बात कि वो किसी भी कॉम्पोजिट फॉर्म में नहीं होना चाहिए, मतलब कोई भी differential d y by d x या d two y by d x square, ये सब कैद नहीं होना चाहिए। ऐसा ना हो कि sine of d y by d x लिखा हो, ये गलत है, क्योंकि इसमें होगा क्या, क्या होगा देखो, सुनो सुनो सुनो, sine of d y by d x है अगर, तो आप मेरे को बता सकते हो कि d y by d x की पावर क्या है? नहीं बता पाओगे, क्यों? क्योंकि बेचारा साइन के अंदर कैद है ना, बाहर खुले में होगा तो जैसे ही खुले में है बेचारा, तो आप आराम से बता दोगे कि सर पावर वन है। अगर ये बेचारा अंदर कैद है तो आप कैसे बता पाओगे इसकी पावर क्या है? तो हर DIFFERENTIAL EQUATION कैद नहीं होना चाहिए, फ्री होना चाहिए, आज़ाद होना चाहिए। क्या सीखा अपन ने? डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जो होती है, कोएफिशिएंट, जब भी मैं डिफरेंशियल कोएफिशिएंट बोलूँ तो आप समझ जाइए d y by d x, d two y by d x square, ये सारे डिफरेंशियल कोएफिशिएंट, सारे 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 DIFFERENTIAL EQUATION आज़ाद होने चाहिए, they should not be caged, कैद नहीं होना चाहिए। अब मैं इसको अगर कल को log of d two y by d x square लिख दूँ तो वो गलत हो जाएगा, क्योंकि फिर वो लॉग के अंदर कैद हो गया। अब आप इसका पावर नहीं बता सकते, पावर नहीं बता सकते तो ये पॉलिनोमियल फॉर्मेट में नहीं माना जाएगा, ठीक है। तो थोड़ी सी, थोड़ी सी अटपटी डेफिनेशन होती है, मानता हूं मैं, कि पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव क्या होता है भाई, ये थोड़ा सा अबसर्ड लगता है स्टार्टिंग में, बट आपको आसान भाषा में समझा रहा हूँ मैं। पॉलिनोमियल ऑफ डेरिवेटिव मतलब जो भी इंटीग्रल पावर होती है, बेसिकली होल नंबर्स पावर होती है, वही होना चाहिए। उसके अलावा पावर में कुछ और नहीं होना चाहिए, माइनस वन नहीं होना चाहिए, हाफ नहीं होना चाहिए, थ्री बाई टू टाइप का कुछ नहीं होना चाहिए, या फिर ये डिफरेंशियल कोएफिशिएंट जो भी है वो साइन वाइन के अंदर कैद नहीं होने चाहिए, लॉग के अंदर कैद नहीं होनी चाहिए, कोई भी फंक्शन के अंदर कैद नहीं होनी चाहिए, ठीक है। तो हमने जो भी चीज़ सीखा उससे क्या सीखा कि पावर्स होल नंबर में होनी चाहिए, पावर्स होल नंबर होनी चाहिए किसके, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट के। और दूसरी बात, they should not be caged, shouldn't be cash caged. बस यही इसका फाइनल कंक्लूजन है, क्योंकि केज्ड हो गया तो फिर आप क्या पावर ही नहीं बता पाओगे ना, तो हम आगे की बातें कर ही नहीं पाएंगे। आगे आपको बहुत सी-, सारी चीज़ें सिखाऊंगा। अब मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ, चार एग्जाम्पल में आपको सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो जानी है, है ना। तो आप लिखिए डिग्री, अभी अपन ने डिग्री लिखा नहीं है ना डेफिनेशन, तो डिग्री की डेफिनेशन मैं यहाँ पे लिखवा ही नहीं रहा हूँ, ठीक है। मैं डिग्री की डेफिनेशन बाद में लिखूंगा क्योंकि इसमें अंग्रेजी अंग्रेजी पे मैं इतना भरोसा नहीं रख रहा हूँ अभी, हम हिंदी में सब कुछ समझते हैं। <coughs> हाँ जी, Differential Equation की डिग्री लिखेंगे मेरे साथ साथ। सबसे पहले आप लिखो एक, एक एग्जाम्पल सिंपल सा, d two y by d x square की पावर में three plus d y by d x की पावर में five plus x into sine of y is equal to zero. कुछ भी जो मेरे मन में आया मैंने लिख दिया, ये Differential Equation है। आपसे पहला सवाल, बहुत जरूरी सवाल, कि क्या ये वैलिड Differential Equation है? यस और no? Yes, it is valid. First of all क्यों वैलिड है? बस आपको यही देखना है कि पावर में क्या आपको होल नंबर्स दिखाई दे रहे हैं। हाँ बिल्कुल दिखाई दे रहे हैं। दूसरी बात, क्या कोई भी Differential Equation कैद है, केज्ड है? नहीं, कोई भी Differential Equation केज्ड नहीं है ना, तो आप आराम से सबका पावर इसीलिए तो बता पा रहे हो क्योंकि कोई पिंजरे में है ही नहीं। तो अगर आप देख रहे हो कोई पिंजरे में नहीं है तो ये वैलिड है। अगर ये वैलिड है तो अब अपन इसका ऑर्डर और डिग्री दोनों लिखना सीखेंगे। तो मैं इसका ऑर्डर लिखना सिखाता हूं आपको और डिग्री लिखना उसके बाद अपने आप आप लोग सीख लेंगे, ठीक है। तो इसकी ऑर्डर, इस Differential Equation का जो ऑर्डर होगा वो क्या होगा? आप लोग आराम से ऑर्डर तो मेरे को बता ही दोगे ना, कोई भी बच्चा अनम्यूट करके बताइए ऑर्डर क्या होगा।
टू।
टू होगा ऑर्डर, है ना, क्योंकि दिख रहा है आपको हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव क्या हुआ है बेटा, टू हुआ है। सेकेंड ऑर्डर डेरिवेटिव टू हुआ है। एक और फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव भी है यहाँ पे, लेकिन वो हाईएस्ट नहीं है, that is not. तो ऑर्डर इसका टू हो गया। अब डिग्री सुनिएगा बहुत ध्यान से और बड़े आराम से। जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव है ना, उसको गोला मारा मैंने, ये इसमें क्या पावर है, इस हाईएस्ट ऑर्डर डिग्री में जो पावर चढ़ा हुआ है वो वाला जो पावर होता है ना, वही डिग्री होता है। आया समझ में? मतलब हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव का जो पावर है वो डिग्री होता है, पीरियड, खत्म, डेफिनेशन ही खत्म हो गई। आपको ये नहीं देखना है कि सबसे हाईएस्ट पावर क्या है। जैसे हाईएस्ट पावर बच्चे पांच देख लेते हैं ना, तो एकदम बावलों की तरह आंसर दे देंगे कि अरे सॉरी मैंने यहाँ पांच लिख दिया, <laughs> मैंने वही गलती करी, सॉरी। हाईएस्ट ऑर्डर की पावर क्या है, थ्री है ना, तो आपका डिग्री भी थ्री हो जाएगा। ऐसा नहीं देखना है कि सबसे बड़ा पावर तो सर पांच है तो पांच आंसर, ना, आपको बस ये देखना है कि ऑर्डर क्या है, ऑर्डर टू है। ऑर्डर किसने दिया, ऑर्डर किसने दिया? इन महाशय ने दिया order, d two y by d x square, है ना। इस सज्जन ने ऑर्डर दिया है, तो जिस सज्जन ने ऑर्डर दिया है उस सज्जन की पावर देखनी है आपको। आ रही है कि बात समझ में? उसकी जो भी पावर होगी वो आपकी डिग्री हो जाएगी, चाहे वो पावर हाईएस्ट नंबर हो या ना हो। जैसे यहाँ पे हाईएस्ट पावर तो पाँच है, बट वो नहीं देखना है आपको, इस सज्जन की पावर क्या है वो देखना है। आ रही है क्या बात समझ में? इसको लिखिए। अगला एग्जाम्पल देखते हैं अपन। D three y by d x cube plus d two y by d x square plus d y by d x plus log x is equal to zero. आपको बिल्कुल नहीं सोचना है कि इस DIFFERENTIAL EQUATION का मतलब क्या है, ये है वैलिड, बस ये सोचिए आप। पावर्स मैं यहाँ पे चढ़ा रहा हूँ, यहाँ पे पावर मैंने आपके सामने लेटर से पाँच लिखा, यहाँ पे पावर मैंने आपके सामने दस लिखा और इसका पावर मैं टू लिख देता हूँ। पहली बात तो ये वैलिड है, क्यों? क्योंकि इसमें सारे पावर आपको होल नंबर दिख रहे हैं, कोई भी नेगेटिव नहीं है, कोई भी रेडिकल नहीं है, कोई भी डिफरेंशियल कोएफिशिएंट केज्ड नहीं है, कैद नहीं है, है ना। अब आपको बताना है कि इसका ऑर्डर क्या होगा और डिग्री क्या होगा, बता सकते हैं? बताइए ऑर्डर कितना होगा?
थ्री।
थ्री हो जाएगा। और डिग्री क्या हो जाएगी?
फाइव।
फाइव हो जाएगी, है ना। गलती मत करना कि सबसे बड़ा पावर देख के उसको डिग्री बोल दो। डिग्री मतलब हाईएस्ट पावर नहीं होता है, जो हमको ऑर्डर दे रहा है उसी का हाईएस्ट पावर देखना। तो इसको आपने शेड करा और इसी का हाईएस्ट पावर देखा, ठीक है। अगर आपको इतना समझ में आ गया है तो इस दुनिया में कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आपको आज के बाद परेशान करेगा, कोई भी ऐसी डेफिनेशन नहीं है जो आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। ये फाइनल है, फुल एंड फाइनल। आपको अगर ये समझ में आता है, this is the final definition of differential equations, order and degree, ठीक है। कुछ और दो तीन एग्जाम्पल देखते हैं। D two y by d x square की पावर में four plus x into L N of d y by d x plus three equals to zero, है ना। पहली बात तो ये वैलिड है या नहीं है आपको ये बताना है। Is it a valid differential equation?
नहीं।
नहीं है, है ना। ये सबको समझ में आना चाहिए। This is invalid differential equation. क्यों भाई? क्योंकि इसमें सारे डिफरेंशियल कोएफिशिएंट आजाद नहीं है। ये आजाद है, अच्छी बात है, लेकिन ये आजाद नहीं है, है ना। तो कोई एक भी कैद हो गया तो इनवैलिड हो गई, बात ही खत्म। अच्छा, बात खत्म तो करी अपन ने, इट इज नॉट वैलिड, लेकिन अपन इसका ऑर्डर ना अभी भी बता सकते हैं। इनवैलिड होने से नुकसान क्या होता है, सुन लो सुन लो सुन लो सुन लो, अच्छे से सुन लो। इनवैलिड हो गया तो आप ऑर्डर तो अभी बता सकते हो, क्योंकि यार देखो ना, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव क्या है, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव तो इसका सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव, तो आप ऑर्डर हमेशा बता पाएँगे। लेकिन आप डिग्री जो है इस केस में नहीं बता सकते हो, क्योंकि डिग्री बताने के लिए, डिग्री बताने के लिए हर किसी का फ्री होना ज़रूरी है, हर किसी का फ्री होना ज़रूरी है। अब कल को मैं, सुनो, कल को मैं आपके सामने तीन लड़के खड़े कर देता हूँ, है ना। पहला इंसान विवेक और दूसरा इंसान सागर, और ठीक है, मैं मान लेता हूँ कि आप सबकी मैं हाइट चेक कर रहा हूँ, कौन किसकी हाइट ज़्यादा है, और तीसरा इंसान लेट, लेट से पार्थ। आप सबको पता है पार्थ की हाइट एकदम राक्षसों जैसी है भाई, सात फुट का आदमी, बास्केटबॉल प्लेयर। और कोई एक इंसान अपने क्लास में जो छोटा है, पता नहीं, और कोई एक और इंसान है बबलू, है ना, हमारी क्लास में। लेकिन मैं आपको बोल रहा हूँ कि यार बबलू अभी है नहीं, बबलू अभी अफगानिस्तान में है। तो बबलू जब आएगा तब की तब देखेंगे, लेकिन बबलू अपने पास है नहीं अभी। तो यहाँ पे बबलू की जगह पे अपन ने खाली रखा है। अब मैं बताता हूँ आपको कि बताओ कौन सबसे लंबा है। फॉर द टाइम बीइंग तो आप बोल दोगे कि यार Parth is the tallest guy, है ना, लेकिन हमने बबलू को थोड़ी देखा है। क्या पता बबलू जो है वो ग्रेट खली का भांजा हो, है ना, ये भी तो हो सकता है। या ये भी हो सकता है कि बबलू जो है वो रे मिस्टीरियो का बेटा हो, कुछ भी हो सकता है, छोटा सा हो बड़ा सा हो, वी कैन नॉट कंक्लूड. तो जब तक हमारे सामने बबलू नहीं आएगा हम नहीं बता सकते कि कौन सबसे लंबा है यहाँ पे। आपको बात समझ में आ रही है मेरी? कंपटीशन बराबरी का होना चाहिए, चारों लोगों को प्रेजेंट होना चाहिए। अभी बबलू, बबलू अफगा-, अफगानिस्तान में तो अपन हाइट कंपेयर कर ही नहीं सकते। आप लोग बोल दोगे कि पार्थ सबसे टॉलेस्ट स्टूडेंट है, लेकिन आप लोगों को भी पता होगा कि क्या पता बबलू कौन है, है ना। तो कहने की बात यह है कि कंपटीशन बराबरी का होना चाहिए, हर कोई अवेलेबल होना चाहिए, है ना। तो हम लोग डिग्री जब बताते हैं तो हर किसी का अवेलेबल होना ज़रूरी है, कोई भी पिंजरे में कैद नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ये बेचारा पिंजरे में कैद है, मतलब ये अफगानिस्तान में, ऐसा समझिए। तो आपको भले ही यहाँ पे दिख रहा है कि हाईएस्ट ऑर्डर चार है, है ना, लेकिन आप डिग्री बताने के लिए सबसे पहले सबका आज़ाद होना, सबका अवेलेबल होना ज़रूरी है। अगर नहीं है तो आप बता ही नहीं सकते कौन सबसे लंबा है या किसकी डिग्री ज़्यादा है। तो degree will be not defined in that case. Order आप हमेशा बता पाएंगे क्योंकि ऑर्डर आपको दिखता है, ऑर्डर आपको दिख रहा है ना। यहाँ पे सेकंड ऑर्डर है, यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर है, तो ये तो नज़र आ रहा है अपने को। हाँ, डिग्री हम लोग इसीलिए नहीं बता रहे क्योंकि ये बेचारा कैद है, इसको अपन आज़ाद नहीं कर सकते। आप बोलोगे कि सर दिख तो ये भी रहा है, नहीं नहीं नहीं, हाँ दिख ये नहीं रहा है क्योंकि बेटा ये D Y by D X जो है ना, इसकी पावर आप बता ही नहीं पा रहे हो ना। लॉग के बाहर निकले तो बताएगा, लॉग के अंदर क्या ही आप पावर बताओगे, बाहर निकल पाएगा तो बताएगा, है ना। इसीलिए अपन यहाँ पे डिग्री को नॉट डिफाइंड बोलते हैं। तो आपको ये समझ में आया कि ऑर्डर तो हर सिनेरियो में बता दिया जाएगा, चाहे DIFFERENTIAL EQUATION वैलिड हो चाहे DIFFERENTIAL EQUATION इनवैलिड हो, है ना। ऑर्डर तो आप हमेशा बता सकते हो क्योंकि हम लोग आंख के अंधे नहीं हैं, हमको दिखता है, ऑर्डर दिख जाता है। डिग्री बताने के लिए निष्पक्षता होनी चाहिए। निष्पक्षता मतलब समझते हो आप, transparency, everyone should be visible and available, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। तो ये चीज़ आप लिखिए। अब मैं देखिए DIFFERENTIAL EQUATION की डिग्री की परिभाषा जो है वो अंग्रेजी में लिखने वाला हूँ। यहाँ पे लिखिए डिग्री of a differential equation is the degree. <coughs> मैंने क्या बोला आपको, सुनो मेरी बात, आप लोग समझ ही नहीं रहे हो। आप देखो, आप क्या बोल रहे हो, जिसका ऑर्डर लेते हो उसी का पावर डिग्री हो जाता है। हाँ सही है आपकी बात, सही है आपकी बात ध्रुवम, आप सही कह रहे हो। चलो आपको ना ये अंग्रेजी में परिभाषा में लिखवाता हूँ, एक और एग्जाम्पल लिखो पहले। ये मैंने आपको जो एग्जाम्पल दे दिया ना, इसमें आपको हो सकता है एक डाउट रह जाए। एक और एग्जाम्पल लिखिए। हम्म। आ, यहाँ पर लिखो आप मेरे साथ, cos of d three y by d x square plus d two y by d x square की पावर में five plus three d y by d x plus, क्या लिखूँ मैं यहाँ पे, वाई लिख देता हूँ, this is equal to plus two भी लिख देता हूँ स्टाइल मारने के लिए, ताकि आपको लगे कि सर ने बहुत खतरनाक चीज़ लिखी है, है ना, जबकि सर ने कुछ भी रैंडमली लिखा है। Is equal to zero. हाँ जी, सबसे पहले क्या आप इस Differential Equation का ऑर्डर बता सकते हैं? हाँ, हम ऑर्डर हमेशा बता देंगे, लेकिन उससे पहले वैलिड और इनवैलिड की बात कर लेते हैं। क्या ये वैलिड है? नो, क्योंकि ये वाला जो डिफरेंशियल कोएफिशिएंट है वो कैद है। यार पहली बात तो यहाँ पर कौन कैद था? D Y by D x. ये हाईएस्ट ऑर्डर नहीं है, हाईएस्ट ऑर्डर तो सेकंड है, बट कैद कोई भी नहीं होना चाहिए, सबको आजाद होना जरूरी है। तो यहाँ पर, यहाँ पर कैद, ये बेचारा कैद है, तो आप इसको इनवैलिड Differential Equation कहोगे। अगर ये इनवैलिड Differential Equation है, ठीक है, तो अब आपको कुछ भी नहीं देखना है। ऑर्डर तो आप आराम से देखकर अभी भी बता सकते हैं, ऑर्डर आप हर बार बता देंगे, क्योंकि इसमें थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव तो किया गया है ना यार। ऑर्डर मतलब क्या होता है कि y को कितने बार डिफरेंशिएट किया गया है, मैक्सिमम तीन बार डिफरेंशिएट किया गया है यहाँ पे ज्यादा से ज्यादा, तो that is going to be the order. लेकिन आप डिग्री यहाँ पर नहीं बता सकते हो। ये मत बोल देना कि सर, अ, इसका पावर आप वन ले लो ना, वो बेचारा कॉस के अंदर कैद है, बाहर निकलेगा तो पावर उसका साफ-साफ नजर आएगा। अभी जब तक कैद है तब तक तो नहीं नजर आएगा, ये तो बेचारा कैद है, तो आप इसी का पावर ढूंढना चाहते हो, है ना। पिछले क्वेश्चन में क्या हुआ था कि ये ऑर्डर था और ये कैद नहीं था, तो आप लोगों को लग रहा होगा कि सर ये कैद नहीं है अगर, तो इसका ऑर्डर चार लिख दो ना, डिग्री चार लिख दो, क्या दिक्कत है। आप ऑर्डर टू एंड डिग्री फोर, नहीं नहीं नहीं, पहली बात तो ऑर्डर लिखने के लिए सबका अवेलेबल होना जरूरी है। ये बेचारा बबलू अभी अवेलेबल नहीं है ना, तो अपन कंपेयर नहीं कर पा रहे। कई बार क्या होता है, सुनो मेरी बात है ना ध्रुवम एंड एवरीवन, कई बार क्या होता है कि जो कैद होता है ना इंसान, उसको हम लोग निकाल पाते हैं। कुछ ना कुछ आप लोग ऐसा ऑपरेशन यहाँ पे मैथमेटिक्स लगाओगे कि इसको निकाल लोगे, ठीक है। तो भले ही अपने को ऑर्डर तो इसी का जज करना है, हाईएस्ट सॉरी डिग्री तो अपने को इसी से जज करना है, लेकिन सबका होना ज़रूरी है। बस कहने की बात यह है, सबका होना ज़रूरी है। तो अगर सब है नहीं तो आप डिग्री नहीं बता पाएंगे, आप डिग्री पे कोई टिप्पणी नहीं कर सकते, आप not defined बोल देंगे। उस केस में डिग्री, यहाँ पर भी डिग्री not defined, एक भी इंसान केज्ड हो गया, कैद हो गया, तो आप डिग्री not defined बोल दीजिए, है ना, क्योंकि आपको डिग्री कंपेयर करने के लिए सबका अवेलेबल रहना ज़रूरी है, और अवेलेबल नहीं है तो आप क्या ही बता पाओगे।
ठीक है। हम्म, तो अपन ऊपर परिभाषा लिख रहे थे, वो लिख देते हैं degree of a differential equation is the, क्या लिखूंगा बताओ मैं, नहीं मैं क्या ऐसा लिख दूंगा अंग्रेजी में, क्या लिख दूंगा मैं, डिग्री ऑफ, अ, या power of the highest order derivative, है ना, यही लिखूंगा और क्या, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव का power given that the equation is valid. इसी बात को मैं अंग्रेजी में चेपने वाला हूँ, ठीक है, अपनी खुद की भाषा में। तो degree of a differential equation is the degree, bracket में लिखेगा power of highest order derivative, of highest order <coughs> derivative in it, given that, given that the equation is valid, the differential equation is valid. और वैलिड Differential Equation क्या होती है? कोई भी कैद नहीं होना चाहिए, खत्म, बस। आपको आसान देसी भाषा, देसी परिभाषा याद रखनी, देसी डेफिनेशन याद रखनी कि कोई भी डिफरेंशियल कोएफिशिएंट कैद नहीं है तो वो वैलिड है, और वो वैलिड है अगर तो आप ऑर्डर देखिए, उसी ऑर्डर का हाईएस्ट पावर जो हो गया वही, उसी ऑर्डर का पावर जो हो गया वही कहलाएगा डिग्री। तो ऑर्डर और डिग्री अपने को क्लियर है। अपन और एग्जांपल देखते हैं अभी नॉन स्टॉप। हम्म, देख लिया। हम्म, एक और एग्जांपल, एक और एग्जांपल लिखो, dy by dx की पावर में 2 plus d two y by d x plus sine y plus x is equal to 0। Valid और नॉट, जल्दी से बताओ मुझे, वैलिड और नॉट?
वैलिड।
वैलिड है। आप ये मत सोच लेना कि वाई कैद है, बेटा कोई भी डेरिवेटिव कैद नहीं होना चाहिए, बाकी कोई भी कैद हो मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता है। dy by D x या d two y by d x या डी डी थ्री, जो भी ऑर्डर का डेरिवेटिव इन्वॉल्व है सबका फ्री होना जरूरी है। अगर फ्री है तो वैलिड है, आपको सोचना ही नहीं, कुछ भी नहीं सोचना है उसके अलावा, ठीक है। ऑर्डर बता सकते हैं मेरे को इसका आप लोग, और डिग्री?
ऑर्डर टू और डिग्री वन।
हाँ, order 2 and degree 1। ऑर्डर किसका? हाईएस्ट पावर, सॉरी ऑर्डर अपन देखते हैं कितना हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव किया गया है, दैट इज 2, और उसी का जो पावर हो जाएगा वो 1 है यहाँ पे, तो that will be the degree, ठीक है। ये जो ऑर्डर दे रहा है वही डिग्री देता है, जो ऑर्डर देता है वही डिग्री देता है।
ठीक है, तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अगर आपको यहाँ तक समझ में आया हो तो सक्सेसफुली आपको ऑर्डर डिग्री समझ में आ चुका है। इसके अलावा आपको जीवन में कभी भी कोई भी ट्विस्ट नहीं मिलने वाला है, कोई भी एक्सेप्शन नहीं मिलने वाला है। एकदम इसी तरह से बस आपको डेफिनेशन पे स्टिक करना है। If you stick to the definition you will understand everything. तो क्वेश्चन लिखते हैं अपन, find the order and degree of the given differential equations. ठीक है, question number one, d two y by d x square plus d y by d x plus two is equal to zero, है ना। और d y by d x की पावर में थ्री है और d two y by d x square की पावर में आ, कुछ भी नहीं। <coughs> यस, पहली बात तो वैलिड है, यस वैलिड है ना। अगर तो वैलिड लिख लिया करो, अगर वैलिड है तो इसका ऑर्डर हो जाएगा कितना, बताइए मुझे।
टू।
हम्म, ठीक है, काफ़ी बच्चों ने टाइप कर दिया पहले से तो मैं देख पा रहा हूँ, बट आप लोग बोल सकते हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, है ना। ऑर्डर टू रहेगा और डिग्री कितनी हो जाएगी इसकी, वन। थ्री मत लिख देना भाई, है ना, मैं बस यही बता रहा हूँ, मैं अपना सिर पटक लेता हूँ जब भी बच्चा थ्री बोल देता है ना, मेरा दिमाग खराब हो जाता है। आपको बस जो डिग्री, जो ऑर्डर देता है वही डिग्री देता है, जो ऑर्डर देता है वही डिग्री देता है। आप चाहे तो इसको सच में हिंदी में लिख लो, लिखो जो ऑर्डर देता है वही डिग्री देता है। ठीक है, यही अपन ने आज सीखा है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट का, काम भी यही। हाँ, लिख लो इसको, जो ऑर्डर देता है वही डिग्री देता है। ठीक है, अगले क्वेश्चंस देखते हैं अपन क्या है। हम्म, D y by d x plus y is equal to d y by d x की पावर में माइनस वन। ठीक है, question number two. Question number three भी आप लोग पहले इसको बताइए क्या ये वैलिड है या इनवैलिड है। कभी-कभी दिमाग लगाना पड़ता है, तो ये वाले केस में थोड़ा दिमाग लगेगा आपका। ठीक है, d two y by d x square is equal to y plus d y by d x की पावर में सिक्स। ठीक है, चार क्वेश्चन लिख देता हूँ ताकि हम लोग एक साथ कर सकें। E to the power d three y by d x cube minus x d two y by d x square plus y equals zero. ठीक है, फोर्थ क्वेश्चन ये हो गया। और फिफ्थ क्वेश्चन, पाँच क्वेश्चन लिख दे रहा हूँ मैं, इसके बाद तो अपन सॉल्व करना स्टार्ट कर लेंगे। This is equal to x plus y. Ready? First हो गया अपना। सेकंड, हाँ जी, सेकंड वाला क्वेश्चन जो है उसमें बताइए मुझे, वैलिड और invalid?
Invalid.
Invalid, okay,
Sir valid होगा ना?
वैलिड होगा, ओके, क्यों वैलिड होगा?
सर उसको one by d y by d x करके
आपने तो बोला था कि वो इनवैलिड था।
हाँ हाँ, आप आँख बंद करके भी ये ना सोचो कि इनवैलिड होगा, थोड़ा सा मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा के ये सोचो कि क्या आप इसको पिंजरे से बाहर निकाल सकते हो।
क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे।
ये d y by d x पिंजरे में कैद है ना, किसके पिंजरे में कैद है? ये वाला फंक्शन रहा होगा कोई एक्स की पावर माइनस वन, इस फंक्शन में ही डाल दिया अपन ने इसको कॉम्पोजिट फॉर्म में, या फिर ऐसा सोच लो कि पावर इसकी जो है वो होल नंबर नहीं है, तो ये पिंजरे में कैद है। अगर ये पिंजरे में कैद है तो अपन इसको पहले पिंजरे से निकालने का सोचे हमेशा। जैसे यहाँ पर, अ, ऊपर अपन ने कभी भी पिंजरे में जब भी देखा तो निकल नहीं पा रहा था, आप इस चाह कर भी नहीं निकाल सकते थे, बट यहाँ पे आप निकाल सकते हो। कैसे? ठीक है, d y by d x plus y this is equal to one upon d y by d x. फिर आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो इसको मसाला बोला मैंने अगर, तो मसाला इंटू मसाला हो रहा है तो मसाला स्क्वायर होगा, मतलब d y by d x का whole square plus y into d y by d x This is equal to one. Oh my god, अब तो ये वैलिड, क्योंकि इसमें सारी पावर आपको होल नंबर्स में नजर आ रहे हैं और कोई भी कैद नहीं है, तो दिस इज नाउ वैलिड। तो वैलिड इनवैलिड जो होता है वो थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस हो सकता है, आप एकदम कंक्लूड ना कर दीजिए, भले आपको कुछ भी दिखे उसको आप पहले मैथमेटिकली ऑपरेट करके सही तरीके से लिख के देखिए। हाँ जी, अब इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, अब इसका ऑर्डर और डिग्री अपन आराम से लिख सकते हैं। तो इसका ऑर्डर नाउ विल बिकम, कोई भी बताइए मुझे, what is the highest order derivative. इसमें जो हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव किया गया वो तो फर्स्ट ऑर्डर है ना, D Y by D X मतलब फर्स्ट ऑर्डर, और आपको यहाँ पे दो दो फर्स्ट ऑर्डर नजर आ रहे होंगे, ये भी फर्स्ट ऑर्डर नजर आ रहा है, हाँ है ना, बिल्कुल आ रहा है, लेकिन आपको यही देखना है कि जो आपको ऑर्डर दे रहा है उसमें से पहली बात तो अपने को दो दो आइटम इस बार ऑर्डर दे रहे हैं। आप अगर ध्यान से देखें तो ये भी ऑर्डर दे रहा है और ये भी ऑर्डर दे रहा है, तो अपन किस पे भरोसा करें। अब इसमें हाईएस्ट वाला देख लो आप, है ना, गो फॉर द हाईएस्ट. तो जो ऑर्डर दे रहा है उसमें से हाईएस्ट पावर जो है वो क्या है, टू है, तो that will be the degree. तो कभी भी आप कंफ्यूज हो जाओ तो डिग्री क्या है यहाँ पे, टू है, वन नहीं है। दो दो डिग्री नहीं हो सकती, डिग्री एक ही होती है। दूसरी बात, डिग्री यहाँ पर कौन दे रहा है अपने को, हाईएस्ट वाला दे रहा है, ऐसा सोच लो, क्योंकि ये भी डिग्री दे रहा है कायदे से तो, लेकिन हम लोग देखेंगे हाईएस्ट क्या है इन दोनों में से, क्योंकि दोनों का ऑर्डर सेम है ना। हाँ भाई, ये थर्ड वाला क्वेश्चन जो है वैलिड और नॉट, इतना तो समझ में आ गया होगा।
वैल्यू।
हाँ, मैं आपको ट्रिक क्वेश्चन ही दे रहा हूँ सारे। नहीं वैलिड है, है ना, काफ़ी बच्चे कह रहे हैं कि दिस इज वैलिड। अगर ये वैलिड है, अगर ये वैलिड है तो हम लोग बता सकते हैं इसका ऑर्डर क्या होगा। देखिए भाई, पहली बात तो वैलिड है या नहीं, यहाँ पे आपको पावर वन बाय फोर नज़र आ रहा है तो हो सकता है आपको लगे कि इनवैलिड है, लेकिन आपको धोखे में नहीं आना है। आप हमेशा पावर को इंटीग्रल बनाइए। तो इंटीग्रल पावर बनाने के लिए आपने क्या करा, दोनों तरफ पावर फोर का रेज कर दिया, ठीक है, raise power four on both sides. तो दोनों तरफ पावर फोर रेज कर देंगे तो क्या हो जाएगा यहाँ पे d two y by d x square की पावर में चार चले जाएगा और आर एच एस में सब कुछ गायब हो जाएगा, तो y plus d y by d x की पावर में छः, बस ये आ गया। अभी ये Differential Equation मस्त वैलिड दिख रहा है अपने को, आ रही क्या बात समझ में, दिस इज वैलिड। अगर ये वैलिड है तो इसका ऑर्डर आप बताइए मुझे क्या होगा और डिग्री क्या होगा, ठीक है।
ऑर्डर इसका हो जाएगा टू, क्योंकि आपको दिख रहा है ना ऑर्डर कौन दे रहा है, ऑर्डर कौन दे रहा है, ऑर्डर ये दे रहा है d two y by d x square. Highest order derivative यही है, तो यही डिग्री भी देगा, जो ऑर्डर देता है वही डिग्री देता है, ठीक है। तो डिग्री भी यही देगा आपको चार, इसकी पावर जो भी होगी ना that will be your answer. तो ऑर्डर डिग्री का कंक्लूजन आप, जैसे कि ये फोर्थ वाला क्वेश्चन है, आप बताइए मुझे this is valid और not, is it valid और इनवैलिड? <coughs> हाँ जी, एनीवन, is it valid और इनवैलिड?
वैलिड लग रहा है।
वैलिड लग रहा है, क्यों? आप ई की पावर से हटा सकते हो, लॉग वॉग लेना पड़ेगा।
अच्छा नहीं नहीं वो नहीं वो नहीं वो नहीं मेरे को लगा फिर पूछ रहा हूँ।
हम्म, फिफ्थ नहीं, ये तो इनवैलिड है ना, क्योंकि इसमें आप कुछ भी मैथमेटिकल ऑपरेशन लगा लो, करके देखो ना, है ना, करके देख लो, कुछ भी नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप क्या करोगे, देखो मैं कायदे से ये पूरा आइटम आर एच एस में ले जाऊँगा, फिर इसको पावर से नीचे उतारने के लिए दोनों तरफ एल एन लूँगा, है ना, एल एन लेने के बाद वो पावर नीचे उतरेगा, लेकिन फिर लॉग ले लोगे तो ये लॉग में कैद हो जाएँगे, इनको उतारोगे बाहर तो ये बेचारा अंदर कैद हो जाएगा, तो ये इसको आप इनवैलिड ही बोलेंगे। इनवैलिड में भी ऑर्डर तो बताया जा सकता है, डिग्री बताने में आपको दिक्कत जाती है, तो डिग्री आप आराम से not defined लिख दे। हाँ, इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इन्वॉल्व, तो हाईएस्ट ऑर्डर तो यहाँ पे थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव हुआ ही है, मतलब वाई ज़्यादा से ज़्यादा बार यहाँ पे तीन बार तो डिफ्रेंशिएट हुआ ही है, तो ऑर्डर आप बता सकते हो चाहे वैलिड हो इनवैलिड हो, ठीक है, ऑर्डर में कोई दिक्कत नहीं होती। हाँ भाई ये वाला बताइए, फिफ्थ वाला, वैलिड और इनवैलिड, कितने लोगों को लगता है वैलिड है?
ये वैलिड है ये वैलिड है।
वैलिड है क्योंकि भाई साइन इनवर्स के अंदर ये कैद है d y by d x, मानता हूँ मैं, लेकिन आप हटा सकते हो, दोनों तरफ साइन ले लो ना, take sine on both sides, take sine on both sides, तो क्या होता है, साइन ऑफ साइन इनवर्स लफड़ा, it is लफड़ा इटसेल्फ, मतलब d y by d x is equal to sine of x plus y, ठीक है, ये आप लिख डालेंगे। अब ये, हाँ, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना कि सर ये वाई कैद हो गया, अबे वाई कैद हो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, d y by d x, d two y by d x, d three y by d x square, ये सब कैद नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऑर्डर क्या हो जाएगा यहाँ पे, order will be first order derivative हुआ यहाँ पे हाईएस्ट, तो order will be one, and degree यहाँ पर कितनी हो जाएगी, एनी वन, डिग्री भी वन होगी ना, जो ऑर्डर दे रहा है उसी की हाईएस्ट पावर वन यहाँ पे, D four y by d x की power four minus sine of d three y by d x cube is equal to zero. ठीक है, मैं क्वेश्चंस लिखने वाला हूँ आपके सामने बहुत सारे non stop questions. Question number six हो गया, क्वेश्चन नंबर सेवन लिखिए, एल एन ऑफ मेरे साथ साथ लिखिए फटाफट, है ना। पहले क्वेश्चन छाप लीजिए चाहे तो। D y by d x is equal to a x plus b y, ठीक है। D y by d x की पावर में four plus three y into d y by d x, sorry d two y by d x square is equal to zero. Question number nine, मेरे साथ साथ क्वेश्चन छाप लो पहले, ठीक है। डी टू फिर अपन एक साथ सॉल्व करेंगे ना उनको। Cos three x plus sine three x, y triple dash plus two y double dash plus y dash is equal to zero, ठीक है। Cos dy by dx this is equal to zero. ये बहुत सारे क्वेश्चन जो है एनसीईआरटी लेवल के है या एनसीईआरटी बेस्ड है या फिर डायरेक्टली एनसीईआरटी के भी क्वेश्चन हो सकते हैं इसमें से। They are all basic questions. और ये last question, y triple dash plus y square plus e to the power y dash is equal to zero. एक और क्वेश्चन देता हूँ लास्ट। तो आप जीवन में कभी भी आपने आप डिग्री और ऑर्डर का क्वेश्चन गलत किया तो समझ रहे हो ना, मार पड़नी चाहिए आपको। Y की power three by two minus y two की power three by two minus y one की पावर में one by two minus four equals to zero, ठीक है। लिख लिया। थोड़ी देर के लिए आपकी स्क्रीन जो है मैं स्क्रॉल नहीं करूँगा और आपको मैं चार मिनट तीन मिनट का समय दे रहा हूँ, बहुत ज़्यादा दे रहा हूँ मैं तो। मैं सारे आंसर्स आप लिख कर रखिए, बस सारे आंसर लिख कर रखिए, ठीक है। तो starting from here, question number six seven eight nine, ये चार क्वेश्चंस के आंसर आप लिख कर रखिए बस अपने पास, ठीक है।
किया आप लोगों ने सब? <clears throat> तो मैं फटाफट सॉल्व करता हूँ आपके सामने, है ना? देखते हैं। ऋचा ने बहुत मेहनत करके सारे आंसर लिखे हैं। आई रियली अप्रिशिएट दैट, क्योंकि मेरे को देखना था कि आप लोगों ने किया क्या। तो एक एक करके स्टार्ट करते हैं। हम्म, क्वेश्चन नंबर सिक्स से स्टार्ट करते हैं। पहली बात तो ये इनवैलिड है, सही बताया आपने ऋचा, है ना? तो ये अगर इनवैलिड है अगर, तो इसका ऑर्डर तो फिर भी लिख पाएंगे अपन। अब मैं ना ऐसा लिख रहा हूँ बेटा, सुनो, कॉमा कॉमा करके, मेरा टाइम बचे। ऑर्डर इसका चार है और डिग्री इसकी नॉट डिफाइंड है, ठीक है। हाँ, ये वैलिड है, इनवैलिड है। फिर सेवन्थ वाला, सेवन्थ वाला वैलिड है, बिल्कुल वैलिड है, क्योंकि आप इसमें ऐसा लिख सकते हो कि d y by d x is equal to e to the power a x plus b y. हाँ, ये क्या दो हज़ार चलेगा, डिफरेंशियल कोएफिशिएंट तो बाहर निकल गया ना, तो वैलिड है। अगर ये वैलिड है तो इसका ऑर्डर कितना है, वन, और डिग्री भी वन है। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा कि ऑर्डर और डिग्री यहीं से आपको पता चलेगी। तो order and degree both are one in this case, ठीक है। हम्म, यहाँ पर देखते हैं अपन, ये भी वैलिड है ऑफकोर्स। इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, ऑर्डर कितना हो जाएगा इसका, टू। हाईएस्ट ऑर्डर दिख रहा है आपको, और उसी की पावर फिर देखना है आपको, और कहीं मत देखो, सिर्फ इसी को देखो, ठीक है। तो हो जाएगा वन। हम्म, इधर आ जाइए, d two y by d x square, कोई कैद नहीं यहाँ पे, ये भी वैलिड है। इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, टू, और इसका डिग्री हो जाएगा, हम्म, इसी का पावर, दैट इज कुछ भी नहीं, मतलब वन। वैलिड, यस बिल्कुल वैलिड है। वैसे वैलिड है तो लिखने की ज़रूरत ही नहीं ना, हटाओ, अब क्या लिखना बार बार। तो वैलिड है, अब आपको ऑर्डर बताना है तो ऑर्डर हो जाएगा थ्री और डिग्री हो जाएगा वन, क्योंकि इसी थर्ड ऑर्डर डेरिवेटिव का पावर देखना है आपको। डैश के फॉर्म में अपन ने सब देखा ही है। हाँ, तो अभी तक सारे आंसर सही है आपके। और अगला देखते हैं अपन, और भी किसी ने मैसेज किया है क्या? ठीक है, हाँ जी, इसमें ऑर्डर कितना हो जाएगा टू, और डिग्री कितना हो जाएगा टू। ओ नो नो नो, कुछ गलत किया मैंने इसमें, क्या गलत किया, ये इनवैलिड है, दिस इज इनवैलिड। फिर भी ऑर्डर तो मैं बता ही दूंगा, डिग्री में नहीं बता पाऊंगा, नॉट डिफाइंड। यहाँ पर देखते हैं अपन, ऑर्डर कितना है इसमें, वैलिड है, है ना, बिल्कुल वैलिड है। तो ऑर्डर है इसमें वन और डिग्री भी वन है, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर डेरिवेटिव इसी के हाईएस्ट पावर देख रहे हैं अपन। यहाँ पर देखते हैं इट इज़ इनवैलिड, साफ साफ दिख रहा है अपने को ये इनवैलिड है। तो इसका ऑर्डर थ्री हो जाएगा और डिग्री इसकी नॉट डिफाइंड हो जाएगी। ये वाली, ओह माय गॉड, फोर्टीन्थ वाला क्या है बताइए मुझे, वैलिड इनवैलिड। इसको तो मैं मैथमेटिकल ऑपरेशन लगाकर भी फ्री नहीं कर सकता हूँ, लेकिन यहाँ पर शायद कुछ किया जा सकता है। देखिए अपन करके, वाई टू की पावर में क्या है, थ्री बाई टू।
minus y one की पावर में half, this is equal to four लिखा हुआ है, है ना। मैं दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देता हूँ, ठीक है, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देंगे, क्या आ जाएगा, ए स्क्वायर मतलब वाई टू का क्यूब प्लस बी स्क्वायर मतलब y one minus two a b मतलब two times of y one into y two into क्या हो जाएगा, वाई वन की पावर में हाफ है और वाई टू की पावर में है three by two, this is equal to सोलह। अच्छा, और कुछ किया जा सकता है क्या बच्चों इसमें? Y two cube plus y one minus सोलह is equal to, सोचो मैंने ऐसा लिख दिया टू वाई वन की पावर में हाफ और वाई टू की पावर में थ्री बाई टू। अभी भी क्या मैं इनको रेडिकल साइन से मुक्त कर पाया हूँ, फ्री कर पाया हूँ? नहीं, ठीक है, तो कर सकते हैं अपन, ऐसा नहीं कि नहीं किया जा सकता। एक और बार स्क्वायरिंग कर दो, ठीक है, तो इसको अगर अपन एक बार और स्क्वायरिंग करते हैं तो क्या हो जाएगा, एल एच एस में पूरा मत कर देना गधों की तरह, रखो इसको ऐसे ही वाई वन माइनस सोलह, ठीक है, इसका स्क्वायर is equal to, अच्छा वाई वन का मतलब पता है ना क्या होता है? हाँ ये सब पता होना चाहिए, बहुत मार पड़ेगी वरना। वाई वन मतलब first order derivative, Y two मतलब सेकंड ऑर्डर। हाँ इसका स्क्वायर करेंगे तो क्या हो जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे तो टू स्क्वायर फोर और वाई वन की पावर में वन और वाई टू की पावर में थ्री, ऐसा हो जाएगा। तो हमने देखा कि यहाँ पर अब सारे साइन रेडिकल आ गए हैं, सॉरी इंटीग्रल आ गए, होल नंबर्स आ गए। दूसरी बात, दूसरी बात यहाँ पर हम एक और चीज देख पा रहे हैं कि ये इसको मैंने अभी एक्सपैंड नहीं करा है। क्यों? क्योंकि एक्सपैंड करके क्या उखाड़ लेंगे, यहीं से दिख रहा है अपने को, यहीं से दिख रहा है ना कि क्या क्या पावर आने हैं। आपको पता है पहला वाला टर्म जो होगा पावर सिक्स देगा, दूसरा वाला स्क्वायर, तीसरा वाला बी स्क्वायर, फिर और भी पावर्स आएंगे, वो छोटे पावर्स होंगे, उनसे अपने को कोई मतलब नहीं है। तो सबसे पहले हाईएस्ट ऑर्डर डेरिवेटिव यहां पर क्या हुआ है, highest order derivative y two हुआ है, that is order is two, order two है, वाई टू हुआ है। अब वाई टू का पावर क्या आएगा, वाई टू के तो बहुत सारे पावर आएंगे, यहां से थ्री आ रहा है और यहां से पावर क्या आएगा वाई टू का, थ्री इंटू टू सिक्स आएगा। तो आपको जज कर लेना, दूर से ही जज कर लेना कि जो भी हाईएस्ट पावर आएगा वो क्या होगा, है ना। इसको मजदूरों की तरह खोल मत देना। तो इसका ऑर्डर जो है वो हो जाएगा, अ, टू एंड डिग्री हो जाएगी इसकी कितनी, सिक्स, खत्म। <coughs> ठीक है, लिख कर रखिए इतना।
ठीक है, अब देखिए आज जितने भी बच्चे हैं, काफ़ी बच्चे आज एबसेंट है क्योंकि स्कूल में एग्जाम है, अदरवाइज मैं आपको 10 मिनट हर दिन एक्सटेंड कराऊंगा, आज नहीं करा रहा हूँ। हर दिन मैं आपको 10 दिन एक्सटेंड कर, 10 मिनट एक्सटेंड करके ही दूंगा। आज नहीं कर रहे हम लोग किसी खास वजह से, सारे बच्चों को आ जाने दो ताकि किसी का ज़्यादा नुकसान ना हो, ठीक है। अच्छा, तो बहुत सारे बच्चे जो नहीं आए हैं, I hope आप रिकॉर्डिंग देख रहे होंगे, है ना। I hope आप यूट्यूब पे रिकॉर्डिंग टाइम पे देख लेना भाई, है ना, टाइम पे देख लेना याद से, ठीक है। तो आपका होमवर्क फिलहाल कुछ भी नहीं है Differential Equation से, आपका होमवर्क सिर्फ और सिर्फ एओडी चैप्टर से है, ठीक है। एओडी चैप्टर से आपका होमवर्क है, एओडी बोल रहा हूँ मैं, AOC, area under the curve. तो एरिया अंडर द कर्व आप है ना कंप्लीट कर ले, एरिया अंडर द कर्व का मॉड्यूल आज कंप्लीट कर लेना। पीवाईक्यूज कितने लोगों ने कंप्लीट कर लिया है पीवाईक्यूज मॉड्यूल अब आप कंप्लीट कर ले, है ना। पीवाईक्यूज भले ही आपने पूरा ना कंप्लीट किया हो, लेकिन यार देखो पहले उसको कंप्लीट कर लो। हो सकता है कि अपन परसों डिस्कशन करें, परसों नॉट टुमारो, क्योंकि कल मैं इसी को आगे बढ़ाऊंगा। इसी सिलसिले को जब अपन आगे बढ़ाएंगे तो अपन देखेंगे बहुत सारी चीज़ें। लावण्या सिंह की कंप्लीटेड, वेरी गुड। विवेक कह रहा है स्टार्ट किया, गलत। विवेक कल संडे था, करना चाहिए था आपको, कोई भी एक्सक्यूज वैलिड नहीं होगी, कोई भी नहीं, है ना। क्योंकि मैं अभी देखो होमवर्क एक साथ डिस्कस कर दूंगा एक दिन में, तो फिर आपका हो जाना चाहिए ना। समय लो, पीवाईक्यूज के लास्ट के 10-12 बचे हैं, आज कर लो, है ना। मॉड्यूल आपको थोड़ा सा कठिन लगेगा, बट मॉड्यूल अपन डिस्कस करेंगे बिल्कुल पूरा, एक एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Most probably will discuss it on Wednesday. तो मंडे ट्यूसडे अपना लेक्चर रहेगा थ्योरी, वेंसडे को अपन मॉड्यूल डिस्कस करेंगे। पीवाईक्यूज नहीं की है, 60 तक मॉड्यूल किया है, अच्छा ठीक है। मैं आपको वेंसडे तक का टाइम दे चुका हूँ, अब आपके ऊपर है सब कुछ। पीवाईक्यूज कल संडे था, आपको पूरा दिन शिद्दत से बैठ के करना चाहिए था, लगन से। आपने थोड़ा भी टाइम वेस्ट करा तो you should be very very sad about it, आपको गिल्ट फील होना चाहिए उस चीज़ का, है ना। कल आपका मॉक टेस्ट भी नहीं था, तो पीवाईक्यू सारे कर लो और मॉड्यूल जो है वो भी कंप्लीट कर लो। वेंसडे को अपन चेक करेंगे, तो आपके पास मंडे है, आपके पास ट्यूसडे है और आपके पास वेंसडे नहीं है, ठीक है। तो दो ही दिन है, मॉड्यूल तो हो ही गया होगा, वो कंप्लीट करें, इसको कंप्लीट करें, वेंसडे को अपन डिस्कस करेंगे थोड़ा थोड़ा करके, ठीक है। दस दस बीस बीस क्वेश्चन करके मैं डिस्कस करा के आपको थ्योरी कंटिन्यू रखूंगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में, है ना। Bye everyone, thank you.